चैनल को Subscribe करें और बने Shubham Breeding Farm family का हिस्सा।
हेलो भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Shubham breeding farm. तो भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो यह है कि फिंच बर्ड एक साल में कितनी बार Breed करता है और फिंच बर्ड का एक क्लच कितने दिन का होता है। तो भाइयों, वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। भाइयों, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो भाइयों, फिंच बर्ड साल के पूरे बारह महीने ही Breed करता है। अब भाइयों, क्वेश्चन यह बनता है कि फिंच बर्ड जब साल के पूरे बारह महीने Breed करता है तो साल में हमको टोटल कितना क्लच पूरा करके देता है। तो भाइयों, मैं आपको बता देता हूँ कि फिंच बर्ड साल में हमको ऑलमोस्ट सात से आठ क्लच पूरा करके देता ही देता है। उसका एक रीज़न है भाइयों, क्योंकि फिंच बर्ड का जो एक क्लच होता है वो बहुत कम टाइम पीरियड का होता है। ओनली एक महीना पंद्रह दिन का फिंच बर्ड का एक क्लच होता है। क्योंकि भाइयों, फिंच बर्ड का जो अंडा हैच होता है ओनली तेरह से चौदह दिन के अंदर फिंच बर्ड का अंडा हैच हो जाता है। जैसे मान लीजिए आप एक तारीख को फिंच बर्ड ने अंडा दिया तो वो तेरह से चौदह तारीख तक हैच हो जाएगा और फिंच बर्ड का बच्चा तीस दिन के अंदर बड़ा होकर मटकी या बॉक्स से बाहर आ जाएगा। तो टोटल जो फिंच बर्ड का एक क्लच होता है वो एक महीना दस दिन या एक महीना पंद्रह दिन, इससे ज़्यादा का नहीं होता है। यही रीज़न है कि भाइयों, फिंच बर्ड साल के अंदर हमको आठ क्लच ब्रीडिंग करके देता ही देता है। इसके अलावा भाइयों, अगर फिंच बर्ड की ब्रीडिंग और बजरी पैरट की ब्रीडिंग को कंपेयर किया जाए तो भाइयों, फिंच बर्ड की ब्रीडिंग करवाने में हमको ज़्यादा फ़ायदा है। उसका रीज़न ये है कि भाइयों, फिंच बर्ड बहुत कम दाना खाता है और जबकि दूसरी तरफ देखा जाए तो बजरी पैरट बहुत ज़्यादा दाना खाता है फिंच बर्ड के मुकाबले। और भाइयों, फिंच बर्ड का एक क्लच जो होता है वो एक महीना पंद्रह दिन के अंदर आराम से पूरा हो जाता है, जबकि दूसरी तरफ देखा जाए तो बजरी पैरट का एक क्लच दो से ढाई महीना लेता है पूरा होने में। तो भाइयों, यही रीज़न है कि फिंच बर्ड की ब्रीडिंग करवाने में हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। और फिंच बर्ड का जो मार्केट इस टाइम पे काफ़ी उठा हुआ है, फिंच बर्ड साढ़े तीन सौ रुपये पेयर आराम से सेल हो रहा है। तो भाइयों, मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर हमारा कोई भाई नए सिरे से बर्ड सेटअप लगाना चाहता है, नए सिरे से बर्ड्स पालने की शुरुआत करना चाहता है, तो उसको सबसे पहला जो ऑप्शन चूज़ करना चाहिए वो फिंच बर्ड पालने का ही करना चाहिए। क्योंकि भाइयों, फिंच बर्ड पालने से हमको प्रॉफिट ही होता है, लॉस उठने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है भाइयों। क्योंकि फिंच बर्ड एक ऐसा बर्ड है, इसकी ब्रीडिंग सबसे ज़्यादा सिंपल होती है, कोई कठिन काम नहीं है फिंच बर्ड की ब्रीडिंग करवाना। इसके अलावा दूसरी बात भाइयों, फिंच बर्ड जो खाना खाता है, दाना पानी खाता है, वो सबसे कम खाता है। और भाइयों, फिंच बर्ड का मार्केट में डिमांड दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है। कहाँ किसी टाइम पर फिंच बर्ड एक सौ अस्सी रुपये पेयर सेल होता था, जबकि आज देखा जाए तो फिंच बर्ड आराम से साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये पेयर सेल हो रहा है। इसके अलावा जो तीसरा फिंच बर्ड पालने का हमको फ़ायदा नज़र आता है वो ये है कि फिंच बर्ड का एक क्लच ही एक महीना पंद्रह दिन के अंदर आराम से पूरा हो जाता है। एक महीना पंद्रह दिन या एक महीना बीस दिन से ज़्यादा आपको एक क्लच लेने में टाइम नहीं लगता है। इसके साथ ही भाइयों अगर फिंच बर्ड की बीमारियों को देखा जाए तो फिंच बर्ड के अंदर भाइयों ज़्यादातर कोई बीमारी हमको देखने को नज़र नहीं आती है। फिंच बर्ड की जो बीमारियां देखी गई हैं वो बिल्कुल जीरो के बराबर देखी गई हैं। जिस तरह से बजरी पैरट के अंदर मोशन की प्रॉब्लम हमको सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, तो फिंच बर्ड के अंदर ना तो मोशन की प्रॉब्लम हमको नज़र आती है, ना ही आई इन्फेक्शन फिंच बर्ड के अंदर आता है। अगर फिंच बर्ड के अंदर कोई बीमारी लगती है तो भाइयों वो ये है कि फिंच बर्ड को सर्दी बहुत जल्दी लगती है। तो सर्दी से बचाना किसी परिंदे को कोई ज़्यादा कठिन काम नहीं है भाइयों। अगर आप अपने फिंच बर्ड को ढक के रखोगे, अपने सेटअप को अच्छे से पैक करके रखोगे तो आपके फिंच बर्ड को सर्दी भी नहीं लगेगी। तो भाइयों वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है, आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है भाइयों आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर मुझसे कोई वीडियो के अंदर कमी रह गई हो तो प्लीज़ छोटा भाई समझ के माफ़ कर दें। और भाइयों प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए हर रोज़ एक फिंच बर्ड को लेकर नई वीडियो लाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद भाइयों।